अभी फेस्टिवल की सीज़न स्टार्ट होने वाली है, पहले Navratri आएंगे फिर Diwali आएंगे, सबके घर में क्लीनिंग और घर की सजावट सब कुछ काम हो रहा होगा। और अभी अभी क्या है कि फेस्टिवल सीज़न में हम घर को क्लीन करते हैं, ऊपर से सजावट भी उसकी करते हैं। उसके लिए बहुत सारे चाहे ऑर्गेनाइजर हो या चाहे DIY कोई भी प्रोजेक्ट हम करते हो, या फिर आप बाहर से भी कोई भी ऑर्गेनाइजर लेते हो या फिर कोई भी होम डेकर लेते हो तो बहुत एक्सपेंसिव पड़ता है। और जैसे कि किसी किसी को इस Diwali अलग थीम चाहिए, नेक्स्ट Diwali या नेक्स्ट फेस्टिवल कुछ अलग चाहिए, तो उसके लिए मुझे लगता है DIY बेहतर रहता है। और जो भी DIY हम खुद से करते हैं वो दूसरों से अलग रहता है और हमें भी उसे देखकर सेटिस्फेक्शन मिलता है। तो वो इसी मेरे पास इस तरह की जो ऑरेंज और रेड कलर की एक साड़ी का खाली पल्लू है, उस पल्लू में से मैंने आज तीन चीज़ें उसमें से क्रिएट की है और आगे वाले वीडियो में मैं और तीन चार चीज़ें आपके साथ शेयर करूँगी। जो ये तीन चीज़ें आपको पसंद आती है और मेरे वीडियोस देखना मैं पसंद सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को लाइक कर देना। और जो भी मैंने मटेरियल यूज़ किए हैं वैसे वाले मटेरियल आपके घर पे ना हो, कुछ भी हो, कोई भी चीज़ हम बनाते हैं ऊपर से जो भी स्टोन मिरर्स जो भी हम कुछ लगाते हैं, जो भी आपके घर में हो वो लगा कर भी आप बहुत ही अच्छा लुक क्रिएट कर सकते हो। मैंने जो भी ये बनाया है सारा ही मैंने मेरे घर में जो भी था, जो भी waste material था उसका ही यूज़ करके बनाया है। कैसे बनाया है वो सारे ही हम आगे के वीडियो में जानेंगे।
तो हम वन बाय वन सारी प्रोसेस करते हैं। यहाँ देख रहे हो ये बिसलेरी की जो वाटर बॉटल आती है वो हम इस ऊपर का जो कैप वाला साइड है वहाँ से कट कर देंगे। पहले सारे स्टिकर निकाल के खाली नाइफ से कट लगाओगे और फिर आप सीजर से इजीली इसको कट कर पाओगे। फिर हमें क्या करना है, ऊपर की ओर हमें होल कर लेना है। यहाँ पर मैंने गरम नाइफ करके इस तरह से होल लगा ली है। फिर हम क्या करेंगे, जो भी हमने सारे ही बोतल की कैप्स ली है उसको हम क्या करेंगे, गोल्डन कलर से कलर कर देंगे। स्प्रे पेंट का यहाँ पर यूज़ किया, आप चाहो तो कलरफुल जो है वो भी यहाँ पर यूज़ कर सकते हो, या फिर हाँ जो हाथों से पेंट करना चाहो तो भी कर सकते हो। मैंने खाली गोल्डन कलर का स्प्रे पेंट का यूज़ किया है और आप देख सकते हो इतना खाली साड़ी का पल्ला मेरे पास है। पहले सोचा था कि ये दो साड़ी मेरे पास इस तरह की सिल्क बेस की है तो मैं इसका यूज़ करती हूँ, पर मैंने सोचा कि कुछ ना कुछ जुगाड़ करके सारी ही चीज़ें एक ही पल्ले में से बना लेंगे। तो वैसा वाला होता है कि नहीं हम आगे के वीडियो में जानेंगे। यहाँ पर मैंने थर्मो सीट ली है, जो फोम वाली सीट आती है उसका एक हिस्सा, एक स्ट्राइप मैंने कट कर ली है। जी में जो बंधक बार हम बना रहे हैं पहले, तो जितनी स्ट्राइप हमें उसकी विड्थ और लेंथ चाहिए उस हिसाब से लिया है। और मैं साड़ी भी का पल्ला भी आपको दिखा देती हूँ। बस इतना ही है, चाहे सवा मीटर मेरे ख्याल से होगा। तो बस इतना ही येलो पार्ट है और फिर पीछे रेड पार्ट है। फिर हम क्या करेंगे, जो भी हमने वाटर बॉटल ली है उसमें हम फेविकोल या फिर हॉट ग्लू से आप यहाँ पर इस तरह के मिरर्स लगा सकते हैं। जो भी आपके घर में मिरर्स ना हो तो स्टोन वगैरह जो कलरफुल आते हैं, पर्ल आते हैं, हाफ पर्ल, वो सब यूज़ कर सकते हैं, या ऊन की थ्रेड आती है, मेक्रन आती है, वो भी यूज़ कर सकते हैं। और इस तरह की लेसिस जो है उसका भी यूज़ कर सकते हो। यहाँ पर हम पहले क्या करेंगे, जो येलो पार्ट है उसका यूज़ करेंगे। तो हमें थोड़ा कपड़ा पीछे की ओर स्टिक करने के लिए भी चाहिए, उस हिसाब से आपको कट कर देना है। तो यहाँ पर मैंने कोई भी कपड़ा थोड़ा सा भी बिगाड़ा नहीं है। आज हम तीन चीज़ें इसमें से क्रिएट करेंगे, फिर आगे के वीडियो में भी हम इसमें से बहुत सारी चीज़ें बनाएंगे। तो एक खाली साड़ी के पल्ले से बहुत सारी चीज़ें आपकी बन जाएगी। यहाँ आप देख सकते हो इस तरह से स्टिक करने के बाद इस तरह से हो गया। आप चाहो तो स्टिचिंग भी कर सकते हो। अब हमने रेड पार्ट निकाल लिया है, इस तरह से स्क्वायर बना देंगे। तीन स्क्वायर हमने बनाए हैं। फिर इसको थोड़ा सा अट्रैक्टिव बनाने के लिए इस तरह की गोल्डन लेस है उसमें हम इस तरह से जो भी स्क्वायर के कॉर्नर है उसको इस तरह से फिनिशिंग दे देंगे। और यहाँ पर थोड़ा सा खाली खाली लग रहा था तो बीच में मैंने बड़ा वाला मिरर लगा दिया है। और अब हम क्या करेंगे, नीचे इस तरह के जो स्क्वायर Cardboard कट की है उसमें भी येलो पार्ट से कवर कर देंगे, नीचे टेसल्स लगा देंगे, इस तरह से मिरर लगा देंगे। और आप चाहो तो कितने भी स्टोन वगैरह हो या फिर लाभ शुभ हो या फिर कोई भी चीज़ Diwali के जो स्टिकर मिलते हैं वो भी आप मिरर की जगह पर यहाँ पर यूज़ कर सकते हो। और नीचे टेसल की जगह आप कोई भी पॉम पॉम लगा सकते हो, ये टेसल्स पॉम पॉम वगैरह बहुत सारी हमारे कपड़े में, कुर्तीज़ में या फिर ट्रेडिशनल वेयर हम जब लेते हैं तो इसमें लगी हुई रहती है, तो आप निकाल दो और फिर जब चाहे यूज़ कर सकते हो। फिर सुई धागे की हेल्प से मैंने यहाँ पर थोड़े बहुत मोती, टेसल जो भी चीज़ें घर में पड़ी थी उसका ही यूज़ यहाँ पर करके इस तरह से थोड़ा बहुत मैंने किया है। I hope के वीडियो और मेरा ये जो एफर्ट है वो आपको अच्छा लगा होगा। यहाँ पर टेसल जो है नीचे थोड़ी दिखे, इसीलिए हमने अंदर थोड़े मोती लगाए हैं, जिससे कि क्या हो कि टेसल पूरी तरह जो कार वो केप है बोतल की उसमें ना चली जाए। यहाँ पर बस हमें इसको अटैच कर लेना है। इस तरह से पहले हमने स्क्वायर को, Cardboard वाले स्क्वायर को अटैच कर लिया और फिर इस तरह की कैप को अटैच करेंगे। फाइनल लुक भी हम जानेंगे। दूसरी चीज़ हम यहाँ पर क्रिएट करते हैं, सीक्वेंस वाइज मैंने Cardboard के स्क्वायर सर्कल कट कर लिए हैं। जो भी अभी थोड़ा बहुत कतरन हमारी बची है उसका ही हम यूज़ करेंगे। और फिर हम क्या करेंगे कि दो साइड मैंने ऑरेंज लिया है और एक साइड जो बीच में है उसमें मैंने थोड़ा सा जो ये पार्ट निकला हुआ था बॉर्डर का उसका यूज़ किया है। और थोड़ा टाइम कंज्यूमिंग जॉब है वो इस तरह के DIY home decor जो खास तौर फेस्टिवल सीजन में चलते हैं वो आप बाज़ार में लेने जाओ तो बहुत ही महंगे मिलते हैं। यहाँ पर फिर मैंने इस तरह से ट्रायंगल भी कट कर लिए हैं, जो जो मोटा वाला Cardboard है उसका यूज़ करना है। और हम नीचे की ओर तीन तीन इस तरह के कैप लगाएंगे। तो यहाँ पर देख सकते हो इतनी साड़ी हमारी जो साड़ी का पल्लू है वो बचा था, तो इसमें से मैंने क्रिएट करके फिर इसमें स्टिक कर दिया है। खाली खाली लग रहा है, आप देखो तो बॉर्डर यहाँ पर लगा सकते हो या इस तरह से जो मिरर है वो लगा सकते हो। तो क्या होगा कि जो साड़ी का पल्ला का अलग-अलग पार्ट है वो थोड़ा डिफाइंड हो जाएगा और अच्छा लगेगा। इस तरह से मैंने कर दिया है। बीच में मैंने फिर स्टोन भी लगाए थे, वो आपको पता चलेगा। और इस तरह से मैंने ये बना लिया है, इतना पार्ट हुआ है। फिर हम क्या करेंगे कि फिर हमने जो इस तरह के ये बनाए हैं वो कैसे बनाए हैं, लटकन किए कहते हैं, बंधक बार के आगे पीछे जो है उसे लगाई जाता है। वो कुर्ती से लटकन निकला था वो नीचे लगा दिया है। और फिर हम क्या करेंगे, इस तरह से जो लेस मेरे पास पड़ी थी, वैसा नहीं है कि आपके पास ना हो लेस, कोई भी कलर की हो तो भी चलता है। कलरफुल चीज़ें ज़्यादा अच्छी लगती है। मेरे पास सडनली रेड कलर की लेस निकल गई तो मैंने इसमें लगा दिया है। और यहाँ पर जो भी आपके मन में क्रिएटिव ideas आ रहे हो, जो भी मटेरियल आपके घर में पड़ा हो उसका ही यूज़ करो और अच्छी सी चीज़ बना लो। जो भी घर हम हाथों से अपने चीज़ कोई भी DIY home decor हो, DIY organiser वो बनाते हैं, वो आपको Market में कहीं भी नहीं मिलेगा और उसको देख के आपको एक अलग सा खुशी का अनुभव होगा। आप चाहो तो पम पम की जगह खाली मोती वगैरह हो तो भी चलता है, बहुत ही अच्छा लुक आता है। वो रे मेरे पास वाइट कलर के मोती थे, मैंने गोल्डन स्प्रे पेंट कर दिया, इसलिए सारे ही गोल्डन हो चुके हैं, वरना मेरे पास गोल्डन मोती नहीं थे। तो यहाँ पर बस इस तरह से हमको लगा देना है और Cardboard में इजीली जो आ, सुई है वो चली जाती है, तो उसमें भी कोई भी दिक्कत नहीं आती। तो यहाँ पर सुई धागे का जो यूज़ इसीलिए कि ये लॉन्ग टाइम तक चलता रहे, कभी भी बिगड़े नहीं। और यहाँ पर हम इस तरह से आपको पीछे अच्छे से नोट भी लगा देनी है, बिल्कुल नहीं भूलनी। और देखो इस तरह सा हमारा जो लटकन है तैयार होके आ चुका है। और ये तीनों ही ideas आपको अच्छे लगे हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर देना और इस फेस्टिवल सीज़न में आपके फ्रेंड्स के साथ ये आइडिया ज़रूर शेयर करना। यहाँ पर एक बात मैं कहूँगी कि जो भी जिस तरह से चीज़ें रखनी हो पहले रफली डिज़ाइन बना लो, कहाँ से कितने कहाँ मोती लगने हैं। फिर क्या होगा कि कभी-कभी गलती हो जाती है और सब कुछ फिर निकालना पड़ता है। इससे अच्छा कि थोड़ी प्री प्रिपरेशन हो जाए। तो यहाँ पर मैंने इस तरह से रख दिया है और इस तरह से मैंने थोड़ी और रंग की टेसल का यूज़ किया है। मैंने कहा उस तरह से जो भी चीज़ें घर में है उसका ही मैंने यूज़ किया है, पर्टिकुलर कोई चीज़ मैंने बाहर से ख़रीदी नहीं है। तो इस तरह से बस तीन साइड हमें इसको लगा देना है और फिर हम क्या करेंगे, इसको हैंग करने के लिए, सारी चीज़ों को हैंग करने के लिए फिर से लेस ले ली है, वो सुई धागे की हेल्प से यहाँ पर हम अटैच कर देंगे। और तीनों चीज़ों का ये है फाइनल लुक। आप देख सकते हो कितना अच्छा लग रहा है, इतना अच्छा कलर लग रहा है। तो एक तो ऊपर से कॉम्बिनेशन जो ऑरेंज और जो मरून कलर का है वो एकदम ही प्यारा लग रहा था। ऊपर से वो ये सारे मिरर्स है उसके और जो भी बोटल्स हैं हमारी वो झूमर जैसा लुक दे रहा था। आपको ये ideas और मेरी जो भी मैंने यहाँ पर जो भी मटेरियल्स का यूज़ किया है वो आपको कैसा लगा, अच्छा लगा हो तो प्लीज़ कमेंट करना। और ये हमारा जो लटकन है वो है, और जो भी साइड में आप लगाना चाहते हो या फिर वन बाय वन लगाना चाहते हो। और यहाँ पर आप थोड़ा भरा भरा करना चाहते हो तो भी यहाँ पर जो भी डिज़ाइन है साड़ी के पल्ले की उसमें भी बीच बीच में मिरर लगा सकते हो। मैंने सोचा कि बस इतना ही थोड़ा सिंपल सोबर अच्छा है तो मैंने इस तरह से क्रिएट किया है। पूरे bandhan war भी बहुत ही महंगे महंगे मिलते हैं, Market में, तो आप इजीली यहाँ पर ये सारी चीज़ें मेरे ख्याल से सबके घर में ही रहती है, तो आप इसको क्रिएट कर सकते हो। सो बाय बाय। अभी जो तीन चीज़ें मैंने आज क्रिएट की है, कल हम तीन और चीज़ें क्रिएट करेंगे।
और जब सारा ही कुछ बन जाता है तो मैं आपके साथ किस तरह से प्लेस करती हूँ, कहाँ कहाँ उसे रखती हूँ, वो सारे ही आइडिया मैं आपके साथ शेयर करूँगी।